इस current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 24 दिसंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट current affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। अंत में हम जो है हाल ही में एक एग्ज़ाम हुआ है उसमें पूछे गए जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस देखने वाले हैं। साथ ही इस वीडियो सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा और आप साथ में current affairs funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए गूगल प्ले स्टोर से, क्योंकि यदि आप हमारे PDF course को बाय करते हैं, परचेस करते हैं, तो ये सभी कंटेंट आपको PDF format में हम प्रोवाइड कराते हैं। हमारी ऐप पर आपको ये पूरा जो भी मटेरियल है ये अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है, साथ ही आप फ्री current affairs क्वेश्चंस भी यहाँ पर अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो कंप्लीट मटेरियल आपको हमारी ऐप पर ही मिल पाएगा। कोई भी आपका डाउट हो, कुछ भी आप पूछना चाहेंगे तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। केंद्र ने भारत और किस देश के बीच आपराधिक मामलों में पारस्परिक कानूनी सहायता पर संधि को मंजूरी दी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option A. So centre approved treaty on mutual legal assistance in criminal matters between India and Poland. देखिए यहाँ पर इंडिया और पोलैंड के बीच में एक treaty on mutual legal assistance in criminal matters, इसको अप्रूव किया है कैबिनेट ने। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, कैबिनेट जो क्रिमिनल मैटर्स हैं इसमें लीगल असिस्टेंस जो है इंडिया और पोलैंड एक दूसरे को प्रोवाइड कराएंगे। साथ ही आपको बता दें, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स जो है ये नोडल मिनिस्ट्री होती है जो कि क्रिमिनल लॉ मैटर्स में इस तरह की म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस को जो है मंजूरी देता है। साथ ही आपको जानना चाहिए पोलैंड की कैपिटल वार्सो है, कैपिटल है, करेंसी है यहाँ की पॉलिश ज़्लॉटी और प्रेसिडेंट है यहाँ के Andrzej Duda. 2021 Paralympic sports awards में सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण पुरस्कार किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option C. So Avani Lekhara won the best female debut award in the 2021 Paralympic sports awards. देखिए यहाँ पर पैरालंपिक स्पोर्ट्स अवार्ड्स घोषित किए गए हैं, तो इनमें जो भारत की जो शूटर हैं, पैरालंपिक शूटर हैं, पैरालंपियन शूटर अवनी लेखरा, तो इनको बेस्ट फीमेल डेब्यू अवार्ड दिया गया है। आपको बता दें इन्होंने पैरालंपिक्स में दो मेडल जीते हैं, एक तो गोल्ड और एक ब्रॉन्ज। तो गोल्ड इन्होंने जीता है women's 10 metre SH1 air rifle round में, इवेंट में, और ब्रॉन्ज जीता है इन्होंने women's 50 metre SH1 air rifle में। और आपको बता दें ये फर्स्ट इंडियन फीमेल हैं जिन्होंने पैरालंपिक्स में दो मेडल जीते हैं। आपको जानना चाहिए ये जयपुर राजस्थान से हैं। तो आजकल एग्जाम में पूछ लिया जाता है, जो खिलाड़ी काफ़ी चर्चा में रहता है तो वो किस राज्य से, इस तरह से पूछ लेते हैं। बाकी आपको जानना चाहिए इस बार जो खेल रत्न अवार्ड मिले हैं उनमें से जो है अवनी लेखरा भी शामिल हैं, इन्हें भी दिया गया है।
नदी उत्सव 2021 16 दिसंबर 2021 को शुरू हुआ और कौन सी तारीख तक जारी रहा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन डी। नदी उत्सव 2021 commenced on December 16, 2021 and continued till December 23, 2021। देखिए, नदी उत्सव मनाया गया है 16 दिसंबर से 23 दिसंबर तक। आपको बता दें नदी उत्सव ये पूरे भारत में मनाया जाता है। किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है? National mission for clean Ganga, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंतर्गत आता है, साथ ही ministry of culture and ministry of tourism के द्वारा। और इसमें कई चार थीम रहे हैं इस नदी उत्सव के। कौन कौन से हैं? Cleanliness, patriotism, nature and ecology, devotion and spirituality. Bharat और एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी ने किस राज्य में एक कौशल विश्वविद्यालय स्थापित करने के लिए 112 मिलियन यूएस डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर होगा option A. India and the Asian Development Bank signed a 112 million US dollar loan to set up a skill university in Assam. देखिए, आसाम में स्किल यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी। इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 112 मिलियन यूएस डॉलर का लोन साइन किया है। आपको जानना चाहिए आसाम के गवर्नर जगदीश मुखी हैं, चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा हैं और कैपिटल है दिसपुर। किस मंत्रालय ने राष्ट्रीय ऑक्सीजन प्रबंधन कार्यक्रम शुरू किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option B. So Ministry of Health and Family Welfare launched National Oxygen Stewardship Programme. Stewardship का मतलब होता है प्रबंधन करना किसी चीज़ का। तो देखिए यहाँ पर डॉक्टर भारती प्रवीण पवार, जो कि Union Minister of State for Health and Family Welfare हैं, इन्होंने नेशनल ऑक्सीजन स्टीवर्डशिप प्रोग्राम को लॉन्च किया है एम्स न्यू दिल्ली में। इसका जो मकसद रहेगा वो क्या रहेगा? देखिए, ऑक्सीजन का मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन जिन भी हेल्थ केयर वर्कर्स के पास है तो उनको स्किल प्रोवाइड कराया जाएगा ताकि ऑक्सीजन का वेस्टेज ना हो सके। BBC sports personality of the year 2021 किसे चुना गया है? सही आंसर होगा option D. So Emma Raducanu has been voted BBC sports personality of the year 2021। देखिए काफ़ी चर्चा में रही है इस बार। आपको बता दें इन्होंने यूएस ओपन जीता है इस बार एमा रादुकानु, और इनको BBC sports personality of the year 2021 चुना गया है। आपको बता दें ये ब्रिटिश प्रोफेशनल टेनिस प्लेयर हैं, तो ब्रिटेन से हैं ये। और दूसरे नंबर पर रहे टॉम डेले और तीसरे पर रहे एडम पेटे। इनके अलावा भी और अवार्ड्स दिए गए। अच्छा, यहाँ पर एक बात आपको जाननी चाहिए, हो सकता है पूछ ले जाए। देखिए काफ़ी चर्चा में इसलिए रही क्योंकि कई टाइम बाद ब्रिटेन के खाते में गया है ये यूएस ओपन। तो देखिए ये first British women to win a grand slam singles title in since Virginia Wade at Wimbledon in 1977। देखिए, कोई ग्रैंड स्लैम टाइटल जो है ब्रिटेन के खाते में जो गया था, किसी महिला ने जीता, 1977 में जीता था विंबलडन, वर्जीना वेड ने 1977 में। तो उसके बाद से इतने लंबे इंतजार बाद अब इन्होंने यूएस ओपन जीता है एमा रादुकानु ने। बाकी स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी 2021 अवार्ड्स किस किस को मिले हैं देख लेते हैं। हेलन रोलासन अवार्ड ये जैन बेटी को मिला है। Coach of the year Gareth Southgate को मिला है। Team of the year England men's football team को दिया गया है। World sport star Rachel Blackmore को दिया गया है। Life time achievement award Simone Biles को दिया गया है। अनसंग हीरो सैम बैरलो को दिया गया है और young sports personality of the year दिया गया है स्काई ब्राउन को। भारत में कौन सा वार्षिक मौसम पैटर्न जो 40 दिन तक रहता है स्थानीय रूप से चिलई कला के रूप में जाना जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है Kashmir winter, Meghalaya monsoon, Puri coastal high tide या फिर winter temperatures at Thar desert. सही आंसर होगा option A. So Kashmir winter which last 40 days is locally known as Chillai Kalan. देखिए, 21 दिसंबर से ही जो है एक पीरियड शुरू हो गया है 40 दिन के लिए। उसमें क्या रहता है, बहुत दबा के यहाँ पर ठंड पड़ती है कश्मीर में और इस पीरियड को बोला जाता है चिलाई कलान। तो 40 दिन की बहुत कड़ाकेदार ठंड पड़ती है ये, ठीक है। और आपको बता दें जो चिलाई कलान है ये पर्सियन टर्म है जिसका मतलब होता है मेजर कोल्ड। ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, पूछा गया है चिलाई कलान का संबंध किससे है या क्या कहते हैं इस तरह से। इसके बाद फिर 20 दिन का जो पीरियड आता है उसको चिलाई खुर्द कहते हैं और उसके बाद जो 10 दिन का पीरियड आता है उसे चिलाई बच्चा कहते हैं। प्रत्येक वर्ष किस दिन को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option D. Every year December 24 is observed as National Consumer Day. तो देखिए, हर साल 24 दिसंबर को नेशनल कंज्यूमर डे मनाया जाता है। आपको बता दें 24 दिसंबर 1986 को पैटर्न प्रोटेक्शन एक्ट पास किया गया था। आपको बता दें कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 ये 20 जुलाई 2020 से लागू हो चुका है। अच्छा, आपको बताना चाहिए, आपको मालूम होना चाहिए कंज्यूमर है, ठीक है, मान लीजिए उसी के साथ कोई धोखाधड़ी हुई है तो उसके लिए सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी बनाई हुई है। मान लीजिए कोई मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट है जो कि सही नहीं है, तो ये जो अथॉरिटी है 10 लाख रुपए तक का जुर्माना लगा सकती है और साथ ही 2 साल तक की जेल भी भेज सकती है। और मान लीजिए कोई बहुत ही कंज्यूमर को मतलब बहुत ही बुरी तरह से उसके साथ कुछ हुआ है, ठीक है, मतलब धोखाधड़ी काफ़ी वैसे लेवल की है, काफ़ी डीप है, तब ये 50 लाख रुपए तक का फाइन भी लगा सकती है और 5 साल तक की जेल भी भेज सकती है।
साथ ही आपको जानना चाहिए वर्ल्ड कंज्यूमर डे ये 15 मार्च को मनाया जाता है। ठीक है, ये तो नेशनल कंज्यूमर डे है 24 दिसंबर और वर्ल्ड कंज्यूमर डे है 15 मार्च को। डॉक्टर गौरी शंकर राजहंस का हाल ही में निधन हो गया, वे किस पेशे से जुड़े हुए थे? सही आंसर होगा option D. So former MP and Indian ambassador doctor Gauri Shankar Rajhans passed away recently. तो देखिए फॉर्मर एमपी रहे, फॉर्मर एम्बेसडर रहे और कॉलमनिस्ट भी रहे डॉक्टर गौरी शंकर राजहंस, और बिहार के थे। 84 की एज में इनका निधन हो गया है। आपको बता दें कंबोडिया और लाओस में ये भारत के एम्बेसडर रहे हैं। साथ ही हिंदुस्तान टाइम्स ग्रुप से भी ये जुड़े रहे। ये कांग्रेस एमपी थे, कहाँ से? फ्रॉम झांझरपुर, यहाँ से ये कांग्रेस के एमपी थे। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा। भारत में महिलाओं के लिए विवाह की न्यूनतम आयु 21 वर्ष करने के लिए बाल विवाह निषेध संशोधन विधेयक 2021 लोकसभा में पेश किया गया। यह विधेयक भारत में कई विवाह अधिनियमों में संशोधन करेगा। नीचे दिया गया कौन सा अधिनियम संशोधन के अधीन नहीं होगा? यानी कि देखिए चार एक्ट दिए गए हैं, तो इन चारों एक्ट में से कौन सा ऐसा एक्ट है जिसमें चेंज नहीं किया जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन ए। ठीक है, पढ़ते हैं इसको। In a bid to raise the minimum age for marriage to 21 for women in India, the Prohibition of Child Marriage Amendment Bill 2021 was introduced in the Lok Sabha. This bill would amend several Marriages Act in India, excluding Anand Marriage Act. देखिए जो हमारी union minister for women and child development है स्मृति ईरानी, इन्होंने लोकसभा में इस बिल को पेश किया था, prohibition of child marriage amendment bill 2021, जिसका मकसद यह है कि जो मैरिज की एज है वो 21 की जाए सभी धर्मों में जो भी लड़कियां हैं उनकी। आपको बता दें ये सभी एक्ट है जिनमें चेंजेस आएंगे। इंडियन क्रिश्चियन मैरिज एक्ट 1872, फिर पारसी मैरिज एक्ट है, फिर मुस्लिम पर्सनल लॉ है और स्पेशल मैरिज एक्ट है, Hindu marriage act 1955, foreign marriage act 1969, इन सभी में चेंजेस किए जाएंगे। साथ ही जो prohibition of child marriage act 2006 है, तो यहाँ से इसको चेंज किया जाएगा, यहाँ से अब जो मैरिज की जो एज है वो 21 किया जाएगा। The monk who transform Uttar Pradesh नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option C. So Shantanu Gupta is the author of the book titled the monk who transformed Uttar Pradesh. तो देखिए शांतनु गुप्ता ने बुक लिखी है the monk who transformed Uttar Pradesh. तो इन्होंने बताया कि किस तरह से यूपी की जो छवि थी वो बीमारू स्टेट के रूप में थी कि बीमारू राज्य है, और योगी आदित्यनाथ के आने के बाद जो है ये छवि बदली है। इस तरह से इनका मानना है शांतनु गुप्ता का, यही इन्होंने इस बुक में बताया है।
Gandhi टोपी गवर्नर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सही आंसर होगा option D. So Yarlagadda Lakshmi Prasad is the author of the book titled Gandhi Topi Governor. तो वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू ने एक तेलुगु बुक जिसका टाइटल गांधी टोपी गवर्नर है, इसको रिलीज किया है। किसके द्वारा लिखी गई है? जो आंध्र प्रदेश के ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन के चेयरमैन हैं यरलगदा लक्ष्मी प्रसाद, इनके द्वारा। भारत और किस देश ने सूचना प्रौद्योगिकी और डाक क्षेत्र में सहयोग के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर होगा option C. So India and Vietnam have signed an agreement for cooperation in the field of information technology and postal sector. तो देखिए, एक तो पोस्टल सेक्टर में इंडिया और वियतनाम ने लेटर ऑफ इंटेंट साइन किया है, साथ ही इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में भी इंडिया और वियतनाम ने MOU sign किया है। तो वियतनाम के जो इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन मिनिस्टर हैं इन्होंने, और भारत की ओर से minister of state for electronics and information technology and skill development and entrepreneurship Rajeev Chandrasekhar, इन्होंने साइन किया है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को लेकर एक पैक्ट। बाकी आपको जानना चाहिए वियतनाम की कैपिटल हनोई है, करेंसी है वियतनामीज डोंग। लोकरंग महोत्सव किस शहर में शुरू हुआ? सही आंसर है option A. So Lokrang festival started in Jaipur. तो देखिए, जवाहर कला केंद्र जयपुर राजस्थान, यहाँ पर लोकरंग फेस्टिवल 2021 की शुरुआत हुई है। 11 दिन तक ये फेस्टिवल चलने वाला है। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी CCI ने किस ई कॉमर्स कंपनी पर 200 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? ऑप्शंस आपके सामने है, पेटीएम, फ्लिपकार्ट, अमेजोन या फिर स्नैपडील। सही आंसर है option C. The Competition Commission of India has imposed a rupees 200 crore fine on Amazon. देखिए, नवंबर 2019 में कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने अमेजोन को एक अनुमति दी थी कि आप फ्यूचर ग्रुप में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो अब कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने जो अनुमति दी थी, जो परमिशन दी थी, इसको वापस ले लिया है। कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का कहना है कि अमेजोन ने कई सारी डिटेल्स इस बारे में हमसे छुपाई थी जब इसने परमिशन मांगी थी, ठीक है। तो अब इसने अपनी अनुमति वापस ले ली है। आपको बता दें, 28 नवंबर 2019 को ये परमिशन CCI द्वारा दी गई थी, जिसके तहत अमेजोन जो है फ्यूचर कूपन्स प्राइवेट लिमिटेड में 49% स्टेक अपने हासिल करेगा। साथ ही ये डिटेल्स छुपाने के लिए, कुछ इस तरह की डिटेल्स छुपाने के लिए अमेजोन पे 200 करोड़ रुपए का फाइन भी यहाँ पर CCI ने लगाया है। अब अमेजोन ने यहाँ पर इस फाइन को जो है चैलेंज किया है दिल्ली हाई कोर्ट में। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड द्वारा स्थापित नियामक और प्रौद्योगिकी समाधान के लिए सलाहकार समिति का नेतृत्व कौन करेगा या फिर कौन करेगी? सही आंसर है option D. So Madhabi Puri Buch will head the advisory committee for leveraging regulatory and technology solutions set by Securities and Exchange Board of India.
देखिए, एक दिक्कत रहती है जो मार्केट एनोमलीज हैं, यानी कि मार्केट में कोई छेड़खानी, ठीक है, मार्केट में किसी तरह की धोखाधड़ी, तो इन सबसे निपटा जाए। इसके लिए कुछ टेक्नोलॉजी को जो है बढ़ावा मिले, टेक्नोलॉजी सॉल्यूशंस कुछ प्रोवाइड कराए जाएँ, कुछ ऐसा हल हो जिसमें टेक्नोलॉजी का यूज़ हो और जल्दी जो है हम इन चीज़ों को पकड़ सके, जो मार्केट में जो धोखाधड़ी होती है या फिर ऊपर नीचे कुछ भी होता रहता है, इस चीज़ से संबंधित सेबी ने जो है एक कमेटी बनाई है। इसका नाम है advisory committee for leveraging regulatory and technology solutions. तो इसको हेड करेंगी मिस माधवी पुरी, जो कि एक्स होल टाइम मेंबर हैं सेबी की। अब देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Who is the administrator of Union Territory of Chandigarh? Answer is Banwari Lal Purohit. Who will take over as India's next ambassador to China? Answer is Pradeep Rawat. The International Labour Organization is made up of how many member countries? Answer is 187. According to the latest government data, the total number of accounts opened under Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana stood at 44.05 crore. Fifth question है, the World Economic Forum annual meeting has been deferred due to uncertainty over the Omicron outbreak. The meeting was scheduled to take place in Davos, Switzerland. कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए, खासकर ये वाले क्वेश्चन आप बताते रहिए, ये बहुत पूछे जाते हैं कि कितने मेंबर कंट्रीज हैं, ठीक है, तो जो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है हम इनको कवर करते चलेंगे। अच्छा, हाल ही में एक एग्ज़ाम हुआ है यूपीपीएससी का, जो है शायद पॉलिटेक्निक लेक्चरार का है ना, मैकेनिकल का। तो टेलीग्राम पर एक एस्पिरेंट से मुझको कुछ क्वेश्चन शेयर किए थे कि सर आप इनका आंसर ज़रूर बताइएगा, तो मैं यहाँ पर उनका आंसर आपके साथ शेयर करूँगा। साथ ही आपको कहूँगा यदि आपका भी कोई एग्ज़ाम होता है जिसमें जनरल अवेयरनेस या फिर करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछे जाएँ तो आप मुझको टेलीग्राम पर ज़रूर शेयर किया करें। देखिए, क्वेश्चन पूछा था, when was Ek Bharat Shreshtha Bharat announced? Ek Bharat Shreshtha Bharat ये स्कीम कब अनाउंस की गई थी? तो आपको बता दें, सरदार वल्लभ भाई पटेल की 140वीं बर्थ एनिवर्सरी पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 31 अक्टूबर 2015 को एक भारत श्रेष्ठ भारत स्कीम को अनाउंस किया था। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी 2015। ये उन्होंने ही लगाया हुआ है, एस्पिरेंट ने, गलत है, ठीक है, 2015 को किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, with reference to Nobel Peace Prize announced in October 2021, which of the following statement is are correct? दो स्टेटमेंट दिए, आपको बताना है कौन सा सही है। पहला है Maria Ressa and Dmitry Muratov have jointly won this prize, बिल्कुल सही है। Both the winners of this year's award are journalist, ये भी बिल्कुल सही है। तो दोनों ऑप्शन सही है, बोथ 1 एंड 2 सही हो जाएंगे। देखिए, नोबेल पीस प्राइज से क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं इस बार, जो अभी हाल ही में एग्जाम हुआ। एक तो ये पूछ लिया गया, और ये देखिए आपको मैं क्वेश्चन दिखाऊंगा, कितना प्यारा क्वेश्चन है, आप लोग सोच भी नहीं सकते कि इस तरह से ही पूछा जा सकता है, ठीक है। ये उत्तराखंड पीसीएस, लोअर पीसीएस का एग्जाम हुआ था तो उसमें पूछा गया। ये बताता हूँ, देखिए, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने तब देखा था, मैं आपके साथ डिस्कस करने की सोच रहा था, इतने में ये क्वेश्चन मुझको एस्पिरेंट ने भेज दिया, तो मैंने सोचा दोनों एक साथ बता देता हूँ क्योंकि एक दूसरे से कोरिलेट कर रहे हैं। To which country are the winners of Nobel Peace Prize 2021 related? Nobel Peace Prize 2021 के जो विनर्स हैं वो किस कंट्री से हैं? कंफ्यूजिंग हो जाता है। देखिए जब एक कोई विनर हो तो हमको याद भी रहता है, जब दो हो तब थोड़ा दिक्कत हो जाती है। ए है इजिप्ट एंड ऑस्ट्रेलिया, फिर है मलेशिया एंड इटली, सी है फिलीपींस एंड रशिया, डी है जर्मनी एंड जापान। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी। तो जो ये मारिया रेसा हैं ये तो है फिलीपींस से, ठीक है, और जो दिमित्री मुरातोव है ये हैं रशिया से। तो देखिए कितना प्यारा क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तो इस तरह से मैं आपकी सोच बदलना चाहता हूँ कि क्वेश्चन को आप अलग अलग तरीके से अपने आप भी सोचिए। ऐसा नहीं है कि जो क्वेश्चन मैंने आपको बताया फिर जहाँ से भी आप Current Affairs वगैरह और कहीं से पढ़ते हो उन्होंने बताया वैसे ही आएगा, ठीक है। अपने हिसाब से भी क्वेश्चन को घुमाए करें, खुद के टीचर खुद बनिए आप। एक क्वेश्चन ये था कि citizenship amendment bill 2019 was passed by the parliament on which date? तो इसका आंसर आप बता सकते हैं क्या है? बताइए क्या आंसर होगा इसका। इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में खुद से बताएंगे, ठीक है। जो असाइनमेंट क्वेश्चन है वो है 5 क्वेश्चन, उसके बाद एक 6th डाल के आप बताएंगे citizenship bill 2021 was passed by parliament on this date. तो इसका आंसर आप खुद बताइएगा। इसके अलावा और भी क्वेश्चन है उनको कल को डिस्कस करेंगे, ठीक है, थोड़े थोड़े क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो ये बाकी के कल डिस्कस करेंगे, इसका आंसर आप खुद बताएंगे। चलिए देखते हैं आज का assignment question. The Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana was launched in which year? The International Monetary Fund is made up of how many member countries? Name the former Prime Minister of Norway who is currently the Secretary General of NATO. Where does India rank out of 180 countries in the World Press Freedom Index compiled by Reporters Without Borders? Name the NASA spacecraft which has become the first spacecraft to pass through the sun's outer atmosphere. तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ और फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।